जय हिंद दोस्तों, Udcra में आप सभी का दोस्तों स्वागत है। दोस्तों आप में से सभी को लगभग किसी ना किसी दिन ऐसा तो लगा होगा कि यार आज इसको ना बना के उसको कैप्टन बना देते तो ज़रूर ये Grand League हमारी होती। अगर इसको कैप्टन ना बना के एक चेंज करके या फिर इसको कैप्टन ना बना के Vice Captain बना के अपने Vice Captain को कैप्टन बना देते तो ये Grand League, यहाँ से मेगा Grand League या फिर स्मॉल लीग में सारे के सारे कॉन्टेस्ट हम क्लीन स्वीप कर रहे होते। अब सभी को किसी ना किसी टाइम पर लगा होगा। दोस्तों इस वीडियो में दोस्तों आपको हम डिटेल में बताएंगे, डिटेल में बताएंगे किस तरह से आप ग्रैंड लीग्स या फिर स्मॉल लीग्स, अगर कोई भी लीग्स आप खेलते हो या फिर मिनी Grand League खेलते हो, कैप्टन और Vice Captain अपने प्लेयर्स को तो आप सिलेक्ट कर लेते हो दोस्तों। देखिए यहाँ से अगर मैं एक Team सिलेक्ट कर लेता हूँ दोस्तों, अभी के लिए दोस्तों एक Team सिलेक्ट कर लेते हैं हम यहाँ से, तो यहाँ ये सभी हाईएस्ट सिलेक्टेड, देखिए सभी दोस्तों हाईएस्ट सिलेक्टेड प्लेयर से मैंने इनको सिलेक्ट कर लिया। तो देखिए Team कुछ इस तरह से है, बट आप Team तो बना लेते हो, आपको लगता होगा कि हाँ मेरे तो ग्यारह के ग्यारह प्लेयर्स यहाँ से सबसे बेस्ट है, बट कैप्टन किसको बनाए, Vice Captain किसको बनाए, कब बनाए और क्यों बनाए, इन सब कुछ लेके दोस्तों आप सभी के दिमाग में कभी ना कभी एक सवाल आता होगा कि Team तो मेरी बेहतरीन है बट कैप्टन किसको बनाए या फिर यहाँ से वाइस कैप्टनसी किसको दे। ये क्वेश्चन का सवाल का या दोस्तों जवाब इस वीडियो में आपको बताया जाएगा दोस्तों। वीडियो के एंड तक, वीडियो के एंड तक दोस्तों आपको कुछ ऐसे गुरु मंत्र बताए जाएंगे जिसको दोस्तों आपको हमेशा याद रखना है जब भी आप कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी दोगे। जब भी आप कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी दोगे ना अपने Team को, Team पे दोस्तों किसी भी मैच पे एप्लीकेबल ये होता है दोस्तों। दोस्तों ये गुरु मंत्र अगर आप याद रखोगे दोस्तों आपको कोई भी नहीं हरा सकता, ये मेरा दावा है, ये मेरा दावा है, कोई भी आपको नहीं हरा सकता। जब भी आप हमारे टीम्स को देखते हो, हम यहाँ से भेड़ चाल में नहीं लगते कि इसका सिलेक्शन देखिए यहाँ से 29% कैप्टनसी इनको कैप्टन बना दिया, या फिर यहाँ से शाहीन अफरीदी का 24% है इनको अपनी Team का कैप्टन बना दिया। तो इस ऐसे हम नहीं चलते, हम कुछ ट्रिक्स, कुछ ऐसे पॉइंट्स हम दिमाग में रख के, कुछ ऐसे पॉइंट्स है जिनको हम यहाँ से दिमाग में रख के हम अपने टीम्स में C और VC सिलेक्ट करते हैं, जिन जो दोस्तों हर एक जगह एप्लीकेबल होता है। इसीलिए इतनी बढ़िया रैंक हमारी ग्रैंड लीग्स में, हमारी small league head to head, head to head की टीम्स दोस्तों ग्रैंड लीग्स में एक बेहतरीन रैंक लाती है दोस्तों यहाँ से, इसीलिए क्योंकि हमारे कैप्टन और Vice Captain दोस्तों बेहतरीन रहते हैं। तो इस वीडियो में आपको सब कुछ बताया जाएगा, बट शुरू करने से पहले।
तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बट शुरू करने से पहले दोस्तों शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब का बटन दोस्तों आपको जहाँ पर मैं सर्कल बना रहा हूँ ना दोस्तों, ठीक इस जगह पर, ठीक इस जगह पर आपको सब्सक्राइब का बटन दिखेगा। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, ये एक दोस्तों how to get free entry in Dream11 दोस्तों, इसके ऊपर भी हमने यहाँ से एक डिटेल्ड वीडियो रेडी किया दोस्तों, आप सभी के लिए। 28 मिनट का वीडियो है, तो पूरा वीडियो आपको देखना है दोस्तों, और आपको फ्री एंट्रीज मिलनी शुरू हो जाएंगी ग्रैंड लीग्स में, सॉरी फिर Dream11 में तो Grand league और स्मॉल लीग सभी में। तो वीडियो ज़रूर देखना, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सेक्शन पर डाल दूंगा। और, और दोस्तों अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को दोस्तों। और साथ ही साथ दोस्तों ये हमारा Official Telegram Channel है दोस्तों, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड कर दिया है। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन पर, कमेंट सेक्शन पर भी मैं अपने डेस्क से सबसे ऊपर अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। और साथ ही साथ दोस्तों आप डायरेक्टली टेलीग्राम पे आके सर्च कर सकते हो at the rate U D C R A ten, U D C R A ten लिखने से आपको अपना यहाँ से हमारा चैनल दिख जाएगा। तो इस पे जाके यहाँ से जहाँ पर मैं सर्कल बना रहा हूँ ना, ठीक एक सेकेंड, एक सेकेंड, हाँ हाँ, जहाँ पर मैं सर्कल बना रहा हूँ ठीक इस जगह पर आपको क्या दिखेगा, ज्वाइन का बटन दोस्तों, ज्वाइन का बटन दिखेगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम चैनल को। और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों हमारे चैनल को, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी अभी दोस्तों पहले गुरु मंत्र के ऊपर यहाँ से चलते हैं दोस्तों। सबसे पहला पॉइंट क्या है दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट है दोस्तों, आप जब भी Team और यहाँ से सी और VC सिलेक्ट करोगे दोस्तों, जब भी आप सी और VC सिलेक्ट करोगे दोस्तों, ये दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। तो चलिए एक ब्लैंक पेज पर चलते हैं दोस्तों, तो आपके लिए इजी होगा और मेरे लिए भी समझाना आपको इजी होगा। तो आप यहाँ से दो चीज़ आपको नोट करना है, आप टीम्स किस चीज़ के ऊपर बेस करके बना रहे हो, Team Grand league की बना रहे हो, मिनी जीएल या फिर स्मॉल लीग, कौन सी Grand league में आपको किस तरह से सी और VC सिलेक्ट करने हैं दोस्तों, इसका एक सीधा उदाहरण आपको देता हूं मैं। देखिए यहाँ से पास्ट लाइनअप्स को हम देखेंगे।
यहाँ से देखकर हमें क्या मालूम होगा, देखिए यहाँ से अगर हम लाहौर की बॉलिंग को देखें तो ज़मान खान है, इनके अलावा कोई भी अच्छे बॉलर्स जैसे शाहीन अफरीदी आ गए, तो दोनों ये दो ही ऐसे बॉलर्स हैं जो जेन्युइन विकेट टेकर्स हैं। शाहीन अफरीदी को अगर हम मान के चले ये पावर प्ले में एक आधा विकेट निकाल लेंगे तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम यहाँ से इन दोनों में से एक Grand league की Team बनाएंगे जिनको जिस पर दोस्तों हम एस मसूद को रखेंगे, दूसरी Team बनाएंगे जिसमें हम टीम स्काईफर्ट को रखेंगे और थर्ड Team ऐसी बनाएंगे दोस्तों जिन पर दोस्तों यहाँ से हम इन दोनों को रखेंगे, इन दोनों को नहीं। तो इन that case जिस यहाँ से जहाँ पर आप मान के चल रहे हो दोस्तों यहाँ से इनके इनके विकेट्स गिरेंगे। कराची के अगर आप यहाँ से पिच को देखते हो, अगर आपको मालूम पड़े कि यहाँ से लाहौर की Team सारे विकेट्स ले जाएंगी तो यहाँ से आप शाहीन अफरीदी सबसे पहला नाम आएगा सी और VC का। अभी और अच्छे से समझाते हैं, देखिए यहाँ से कराची का दोस्तों टॉप ऑर्डर में अगर हम अच्छे बैट्समैन को देखें, यहाँ से यहाँ से टिप्स कायफर्ट अच्छे फॉर्म में, इनके अलावा कोई भी कुछ खास फॉर्म में है नहीं, कोई भी नहीं है, और नीचे से पोलार्ड है, तो इनके ज़्यादा चांसेस है कि इनके विकेट्स गिरेंगे। तो विकेट्स अगर गिरे तो यहाँ से दो ही ऐसे बॉलर्स हैं जिनको विकेट्स मिलेंगे, एक तो शाहीन अफरीदी हो जाएंगे, दूसरे ज़मान खान। तो इन दोनों में से दो अलग अलग कॉम्बिनेशन से सी और VC बना सकते हो, ये एक अच्छी ये एक Team बन जाएगी। और दूसरा सिचुएशन ऐसा आ सकता है कि देखिए अगर लाहौर की फर्स्ट बैटिंग आई तो आपको क्या लगेगा दोस्तों, लाहौर की अगर फर्स्ट बैटिंग आई कि इनके अच्छे बैट्समैन हैं तो ये अच्छा एक हाई स्कोर यहाँ से खड़ा करेंगे और इनके बॉलर्स विकेट ले जाएंगे। इन that case S Farhan को कैप्टन बना दीजिए या फिर रूसी बंदर दूसरे को कैप्टन बना दीजिए और इन दोनों में से किसी एक को Vice Captain आप बना सकते हो। तो ये दूसरा तरीका है जब हम Team में सी और VC सिलेक्ट करते हैं। तो ये तो हो गई दोस्तों Grand league की बात। मिनी जीएल में दोस्तों सेम आपको सेम प्रोसेस यूज़ करना है, बट स्मॉल लीग बिल्कुल अलग है दोस्तों। स्मॉल लीग में आपको किस तरह से सिलेक्ट करना है, स्मॉल लीग में देखिए, स्मॉल लीग में यहाँ से देखिए अगर मैं कैप्टनसी के ऊपर फिल्टर लगाऊंगा ना, देखिए सबसे हाई सिलेक्ट यहाँ से कैप्टनसी दिया है रूसी वैंडर को, यहाँ से शाहीन अफरीदी को, देखिए यहाँ से शोएब मालिक को आठ परसेंट दिया है, यहाँ से एस फरहान। आप हमेशा टॉप के चार प्लेयर्स को ही पकड़ के चलना जब स्मॉल लीग में आप कैप्टन और वाइस कैप्टनसी दोगे ना, टॉप चार जो हाईएस्ट कैप्टन और Vice Captain सिलेक्टेड है ना, उनमें टॉप चार में से किसी दो को सी और VC बना देना इस मैच में दोस्तों। मेरे हिसाब से आज के मैच में आज यहाँ से रूसी वैंडर और शोएब शाहीन अफरीदी दोनों अच्छा करके जा सकते हैं। मैं यहाँ से यहाँ से शाहीन अफरीदी को कैप्टन बनाऊंगा, किस लिए दोस्तों, यहाँ से दोनों का सिलेक्शन परसेंटेज एक तो सेम ही है, दूसरा है दोस्तों शाहीन अफरीदी बैटिंग भी करना जानते हैं और इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा मुझे कमज़ोर लग रहा है। यहाँ से रूसी बंदरा दूसरे को अगर हम छोड़ दें, इनकी बैटिंग आएगी तो इनको हम कैप्टन बना देंगे और यहाँ से ऑपोजिशन के एस मलिक को Vice Captain बना देंगे। शोएब मलिक को वाइस कैप्टनसी बनाने का एक ही रीज़न है दोस्तों, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे दोस्तों।
है ना। तो ये पॉइंट से दोस्तों हमको क्या मालूम पड़ता है, इन सभी बातों के पीछे एक ही रीज़न है। एक फर्स्ट पॉइंट जो आपके बताना चाहता हूँ मैं, इसका ही एक सीधा रीज़न है, always prefer allrounders, always prefer allrounders. Allrounders को ज़्यादा आपको प्रेफर करना है जब भी आप Team बनाओगे। इसका रीज़न क्या है? इसका एक सीधा रीज़न यही है दोस्तों, क्योंकि ऑलराउंडर्स के पास बैटिंग और बॉलिंग, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों तरफ से विकेट्स और यहाँ से रन्स करने के चांसेस हैं। अगर मुंबई का मैच हो तो आपके दिमाग में क्या आएगा, हार्दिक पांड्या बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे, इनको Team का कैप्टन बना देते हैं, है ना, सीधा चॉइस है। तो यही है दोस्तों। तो इसी तरह से आपको सी और VC रखना है। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है, ऑलवेज प्रेफर ऑलराउंडर्स। ऑलराउंडर्स को आपको ज़्यादातर मैचों में सी और VC ज़्यादा बना के चलना है। इसका एक सीधा रीज़न है कि ऑलराउंडर्स के फ्लॉप होने के चांसेस सबसे कम है, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग। तो ये फर्स्ट पॉइंट है, ऑलवेज प्रेफर ऑलराउंडर्स। दूसरा, दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट है दोस्तों, आपको ना पिच के बारे में, कौन से पिच के बारे में, पिच, उसके बाद यहाँ से प्लेयर्स के करंट फॉर्म, करंट फॉर्म और थर्ड और most important home ground, home ground. दोस्तों ये तीन पॉइंट आपको ना, तो होम ग्राउंड का मतलब क्या है? होम ग्राउंड का एक सीधा मतलब, इसका ये मतलब नहीं है कि जिस, जैसे कि बांग्लादेश पे अगर कोई मैच चल रहा है, इसका ये सीधा रीज़न नहीं है कि बांग्लादेश के किसी भी प्लेयर को सी और VC बना दो, बट इसका एक सीधा मतलब ये है कि बांग्लादेश दोस्तों इस ग्राउंड पर जो खेल के यहाँ से बड़े हुए, जब यहाँ से इन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी तो इसी ग्राउंड पर ये खेल के यहाँ से इनकी क्रिकेट करियर की शुरुआत हुई है और ये अच्छा करते हैं हमेशा इस ग्राउंड पर, क्योंकि इस पिच के बारे में इनसे बढ़िया कोई नहीं जानता। बेशक ये आउट ऑफ फॉर्म ही चल रहे हो, बेशक कोई प्लेयर ये आउट ऑफ फॉर्म ही चल रहा हो, बट अगर दोस्तों ये इनका होम ग्राउंड है दोस्तों, मैक्सिमम चांस है कि ये अच्छा करेंगे दोस्तों, तो इनको सी और VC बना सकते हो। और थर्ड और मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्रिक दोस्तों, थर्ड और मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्रिक ये है, तो ये ट्रिक मैंने आखिरी के लिए इसीलिए बचा के रखा है दोस्तों क्योंकि ये सबसे इम्पोर्टेंट है दोस्तों। अब कोई भी बेटिंग वेबसाइट पकड़ लो, मैं यहाँ से कोई वेबसाइट अभी ओपन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि कॉपीराइट वगैरह आ सकता है, बट फॉर एग्जांपल बेट 365, कौन सा? फॉर एग्जांपल बेट 365 एक ऐसा ऐप यहाँ से प्लेटफॉर्म है, बैटिंग प्लेटफॉर्म है, जिस पर दोस्तों प्लेयर्स के स्टैट्स प्लेयर्स के स्टैट्स ऑन द यहाँ से basis of their current performance और और दोस्तों home ground advantage home ground advantage plus यहाँ से करंट फॉर्म के ऊपर बेस करके हर एक बॉल पर दोस्तों यहाँ से प्लेयर्स की यहाँ से पॉइंट्स अपडेट होते हैं दोस्तों। जो भी प्लेयर का दोस्तों यहाँ से हाईएस्ट आपको पॉइंट दिखा रहा हो उस प्लेयर को दोस्तों उस प्लेयर को आपको सिलेक्ट कर लेना है। सी और VC 99% चांस है दोस्तों, उन वो लोग एनालिसिस करके ही वो पॉइंट अपडेट करते हैं। अगर कोई प्लेयर बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है बट उसके हाई चांसेस है कि आज ये मैच में अच्छा करेंगे दोस्तों, उसका पॉइंट हमेशा बढ़ा हुआ आपको देखने को मिलेगा, हाई देखने को मिलेगा दोस्तों। जो लोग यहाँ से बेट 365 यहाँ से बेट 365 के बारे में नहीं जानते हो दोस्तों, आप सभी को मालूम होगा दोस्तों, एक बैटिंग प्लेटफॉर्म है दोस्तों, आपको बता दे रहा हूँ, बैटिंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पर दोस्तों आप सिर्फ बैटर यहाँ से सिर्फ जो बैटिंग करते वो नहीं, हम भी दोस्तों प्लेयर्स के प्लेयर्स के फॉर्म को यहाँ से एनालाइज करके वहाँ से हम सी और VC भी सिलेक्ट कर सकते हैं। वो ये तीन रास्ते, तो तो इस तरह से आपको सिलेक्ट करना है। तो तीनों पॉइंट्स को अगर हम गौर से देखें तो फर्स्ट पॉइंट हमने क्या बोला, ऑलवेज प्रेफर ऑलराउंडर्स, ऑलराउंडर्स को आपको ज़्यादा प्रेफर करना है। सेकंड, पिच कंडीशन और पिच कंडीशन और होम ग्राउंड और करंट फॉर्म, इन तीन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। और थर्ड और थर्ड थर्ड क्या है दोस्तों, आपको कोई भी बैटिंग वेबसाइट पे जाना है, कोई भी बैटिंग वेबसाइट पे जाना है और प्लेयर्स के ऑड्स को देखकर आपको सी और VC आप आसानी से आप वहाँ से मालूम कर सकते हो। तो वहाँ पर सबसे ऊपर ही दिया होगा दोस्तों, अगर कोई भी बैटिंग कोई भी आप कोई भी बैटिंग वेबसाइट पे चले जाइए दोस्तों, सबसे ऊपर ही आपको ऑड्स का ऑप्शन दिखेगा, वहाँ से आप देख सकते हो जिस भी प्लेयर के ऑड्स पर ज़्यादा यहाँ से दिखेगा वो दोस्तों हाई चांसेस है वो अच्छा करेंगे, तो वहाँ से आप जा सकते हो दोस्तों। तो कुछ इस तरह से ये तीन पॉइंट्स हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। जब भी आप Team बनाओगे तो ये चीज़ आपको नोट करके रखना है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नहीं सब्सक्राइब ज़रूर करना। और और दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।